क्या canada immigration अब बंद होने वाला है? क्या कनाडा में अब दो हज़ार बाईस और दो हज़ार तेईस में काफ़ी कम लोगों को पी आर के थ्रू इनवाइट किया जाएगा? तो रिसेंटली ये सारी न्यूज़ आपको भी सुनने को आई होगी। तो काफ़ी सारे लोग ये सोच रहे हैं कि कनाडा का अब नेक्स्ट इमिग्रेशन गोल क्या होने वाला है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। मैं हूँ आपका दोस्त अनिकेत और आप देख रहे हैं मेरा चैनल RealCanadianLife. और दोस्तों, आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि कनाडा की लाइफ के बारे में ऐसे ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस आपको मेरी चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। और साथ ही साथ आप मेरे Instagram I D real Canadian life को भी फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, कनाडा एक ऐसी कंट्री है जो कि मेजोरिटी इमिग्रेंट्स के ऊपर डिपेंडेंट है। मेजोरिटी कनाडा की जो पॉपुलेशन है वो ओल्ड एज है और जो वर्कफोर्स से रिटायर हो रहे हैं उनकी जगह लेने के लिए जो यंग वर्कफोर्स भी तो आना चाहिए। जो नए वर्कफोर्स में लोग आते हैं जो वो मेजोरिटी माइग्रेंट्स होते हैं, यानी कि दूसरे कंट्री से माइग्रेट होकर कनाडा आ जाते हैं। कनाडा की जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो और कंट्रीज से काफ़ी कम है, तो उसकी वजह से भी इमिग्रेंट्स की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत रहती है। तो अगर कनाडा में इमिग्रेंट्स नहीं आएंगे तो फिर कनाडा का जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो काफ़ी कम हो जाएगा। तो कनाडा को इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए इमिग्रेंट्स की रिक्वायरमेंट रहने वाली है। और जो रिसेंटली ये जो न्यूज़ आई थी, क्या टारगेट्स वगैरह रहने वाले हैं, वो सब मैं आपको बताने के लिए आपको लेकर चलता हूँ मेरे लैपटॉप के स्क्रीन के ऊपर।
अब दोस्तों यहाँ पर दो हज़ार बाईस और दो हज़ार चौबीस का जो इमिग्रेशन प्लान है, तो ये आप कैनेडा डॉट सी ए की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ये जो नोटिस रखी है यहाँ पर जाकर आप देख पाओगे। ट्वेंटी ट्वेंटी टू का इनका जो टारगेट है ये almost four hundred thirty two thousand immigrants का है। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का four forty seven thousand immigrants का है और ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में ये जो टारगेट है ये फोर फिफ्टी वन थाउजेंड का रखा गया है। अब लास्ट ईयर का हम बात करें, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में ये जो टारगेट था वो चार लाख एक हज़ार लोगों का था और उसमें फेडरल स्किल्ड वर्कर वाले जो लोग थे, यानी एफ एस डब्ल्यू से ड्रॉ से आने वाले लोग थे, उनका नंबर था एक लाख आठ हज़ार, एक लाख नौ हज़ार आप बोल सकते हैं। और अब इन लोगों ने जो टारगेट कर दिया है ट्वेंटी ट्वेंटी टू का, वो कम करके ऑलमोस्ट फिफ्टी सिक्स थाउजेंड लोगों का कर दिया है, जबकि उनका पहले टारगेट था एक लाख दस हज़ार लोगों का। तो ये जो नंबर है ये ऑलमोस्ट हाफ हो गए हैं थ्रू express entry सिस्टम। अगर आप ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी ट्वेंटी फोर की बात करें तो ये नंबर थोड़ा बढ़ने वाला है, लेकिन अभी के लिए तो ये नंबर काफ़ी कम होने वाला है।
अब बात करें टोटल इमिग्रेंट्स जो कनाडा आते हैं, तो टोटल ट्वेंटी ट्वेंटी वन में यहाँ पर स्टेटिस्टिका डॉट कॉम के ऑफिशियल जो नंबर है यहाँ पर आप देख पाओगे कि number of immigrants in Canada from two thousand two लेकर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन। तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में बहुत कम इमिग्रेंट्स आए हैं, ऑलमोस्ट सवा दो लाख लोग आए हुए हैं। अब यहाँ पर इन लोगों का जो टारगेट था ट्वेंटी ट्वेंटी वन में एक लाख आठ हज़ार पाँच सौ लोगों का। अब देखते हैं कि कितने लोगों को इनविटेशन मिला है एक्चुअल में। तो यहाँ पर आप देखिए इमिग्रेशन डॉट सी ए की वेबसाइट के ऊपर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में total ninety three thousand eight forty two लोगों को I T A issue हुआ है। और ये जो I T A issue हुआ है ये सब ड्रॉ मिलाकर होते हैं। छब्बीस ड्रॉ हुए, उसमें तेरह जो ड्रॉ हुए वो पी एन पी के हुए, उसके अलावा कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के हुए, और इतने सारे लोगों को I T A draw में इनविटेशन भेजा गया। और ये जो नंबर है ये सिर्फ I T A का दिख रहा है, क्योंकि एक्चुअल कितने लोगों को पी आर मिला ये नंबर इससे भी ज़्यादा कम हो जाएगा। तो दो हज़ार इक्कीस में जो उन लोगों का गोल था टोटल चार लाख लोगों का, उसके सामने आप देखिए कि I T A सिर्फ तिरानवे हज़ार लोगों का ही हुआ है। तो ऑलमोस्ट पच्चीस परसेंट इतना भी नहीं हुआ, ऑलमोस्ट तेईस परसेंट इनका गोल अचीव हुआ है।
और अगर आप मुझसे पेड कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे Instagram I D real Canadian life के ऊपर डी एम कर सकते हैं और उसके लिए मैं आपको एक या दो घंटे निकाल कर आपको कंसल्टेशन में हेल्प करूंगा। मैं कोई एजेंट नहीं हूँ, मैं कोई फाइल आपकी लगाने वाला नहीं हूँ, लेकिन अगर कहीं पर आप फंसे हैं, आपको यह आइडिया नहीं है कि आपने जिस एजेंट को पैसे भर दिए हैं वो सच में आपका फाइल लगाएगा या फिर वो फ्रॉड है, आपने जो प्रोसेस करी है उसने जो आपको बताई है वो एक्चुअल में राइट है या रॉन्ग है, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताऊंगा। और उसके अलावा भी आपको कनाडा के रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो वो भी आप मुझसे कंसल्टेशन में पूछ सकते हैं। हमारे लिए express entry इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि काफ़ी सारे मेजोरिटी जो लोग आते हैं वो express entry या फिर बोल सकते हैं कि फेडरल स्किल्ड वर्कर के थ्रू ही आते हैं। अब लास्ट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन की जो बात करें तो लास्ट ईयर जो एक्चुअल एफ एस डब्ल्यू का ड्रॉ हुआ था वो कोई भी नहीं हुआ था। जो छब्बीस ड्रॉज हुए थे उनमें से तेरह थे वो पी एन पी के थे और तेरह थे वो सी ई सी यानी कि कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के थे। तो लास्ट ईयर कोई भी एफ एस डब्ल्यू ड्रॉ नहीं हुआ था। सिमिलरली I R C C ने नोटिफिकेशन देकर ये भी बताया है कि इस साल जून ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक कोई भी ड्रॉ नहीं होने वाला है। तो डेफिनेटली ये एक बैड न्यूज़ है।
और इसका जो इफेक्ट है वो काफ़ी सारे लोगों को पड़ने वाला है। अब बात करते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू के टारगेट्स की। तो जो ट्वेंटी ट्वेंटी टू का जो टारगेट है वो वाया express entry कम करके सिर्फ छप्पन हज़ार कर दिया गया है, जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में ऑलमोस्ट एक लाख आठ हज़ार लोगों का था। तो आप बोल सकते हैं कि ये जो नंबर है वो फिफ्टी परसेंट कर दिया है। तो अब express entry वाले लोगों को काफ़ी दिक्कत होने वाली है और प्रेडिक्शन ये भी हो रहा है कि जो सी आर एस स्कोर है वो मोर देन फाइव हंड्रेड तक चला जाएगा। अगर अट्ठावन हज़ार लोगों को ही इनवाइट किया जाएगा तो मैं जहां से मैं express entry के जो भी ड्रॉ हो रहे थे उनका C R S cut off में ऑब्जर्व कर रहा हूँ। तो आप अगर टू थाउजेंड सिक्सटीन के जो ड्रॉज हो रहे थे उनका स्कोर अगर चेक करेंगे तो वो काफ़ी रिलेवेंट होने वाले हैं, क्योंकि वहाँ पर जो I T A मिल रहा था वो काफ़ी कम लोगों को मिल रहा था और जो सी आर एस स्कोर था वो ऑलमोस्ट फाइव ट्वेंटी और फाइव हंड्रेड के आसपास चल रहा था। तो ये प्रेडिक्शन लग रहा है कि मोर देन फाइव हंड्रेड तक सी आर एस स्कोर जाएगा। जो लोग कनाडा आने के लिए पहले से मेहनत करके बैठे हुए हैं, जिन लोगों ने अपनी आईएल्स क्लियर कर ली है, अपना डॉक्यूमेंट इवेल्युएशन कंप्लीट कर लिया है, या फिर काफ़ी सारे जो ऐसे लोग हैं जो express entry या फिर पी एन पी या फिर दोनों में ही अपनी फाइल लगाकर वेट कर रहे हैं अपने नंबर आने का, तो उन लोगों के लिए थोड़ी डिफिकल्टी ये होने वाली है कि अगर आपका सी आर एस स्कोर है वो फोर फिफ्टी से नीचे है तो फिर आपके लिए चांसेस है वो काफ़ी कम हो जाएंगे। और अगर आपका स्कोर फोर फिफ्टी से प्लस आ रहा है तो फिर आपको फ्रेंच सीख कर थोड़ी सी फ्रेंच में आप C L B level five या फिर सिक्स तक चले जाओगे तो आपका सी आर एस स्कोर है वो काफ़ी ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आपका सी आर एस स्कोर है वो चार सौ तक भी नहीं आ रहा है तो फिर आपको पी एन पी से ट्राई करनी चाहिए। और जो भी पी एन पी होते हैं, जो भी प्रोविंशियल नॉमिनी प्रोग्राम होते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा रिलायबल और सबसे ज़्यादा ट्रांसपेरेंट जो पी एन पी होता है वो सास्केचुआन का है, जिसको एस I N P यानी कि सास्केचुआन इमिग्रेंट नॉमिनी प्रोग्राम बोलते हैं। ये सबसे ट्रांसपेरेंट है क्योंकि एस I N P ने अपनी डिफरेंट एक पॉइंट सिस्टम भी दी हुई है। उसके अलावा जो लोगों को इनवाइट किया जाता है उनका स्कोर क्या होता है, कौन सी एन ओ सी को इनवाइट की गई है, ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको एस I N P की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मिल जाती है। मैं इसलिए रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं सास्केचुआन में रहता हूँ, लेकिन एक्चुअल में सास्केचुआन का जो पी एन पी है ये सबसे ज़्यादा रिलायबल है। तो आप एक बार एस I N P का जो पॉइंट्स ग्रिड होती है वो सारा आप उसकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आप जाकर चेक कीजिए। अगर आपका एस I N P का जो स्कोर है वो मोर देन सेवेंटी हो रहा है तो फिर आपके लिए चांसेस है। लेकिन अगर आपके पॉइंट्स है वो सिक्सटी फाइव या फिर सिक्सटी ही हो रहे हैं तो ऑलमोस्ट पी एन पी में आपका चांस नहीं होने वाला है। तो आप ज़्यादा ये उम्मीद लगाकर मत बैठिए कि आपका एस I N P में हो जाएगा तो आप वहाँ से चले जाएंगे, क्योंकि ये कट ऑफ है अभी तक सिक्सटी सेवन से नीचे नहीं आया है और वो भी तब आया है जब जो लोग ऑलरेडी सास्केचुआन में थे उनको ही इनवाइट किया गया है तब। तो अगर आपका स्कोर सेवेंटी के आसपास आ रहा है, मोर देन सिक्सटी एट या सेवेंटी आ रहा है, तो फिर आप वेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका S I N P score भी कम है, आपका सी आर एस स्कोर भी कम है, अगर फिर भी आपको कनाडा आना है तो फिर आपके लिए जो ऑप्शन लास्ट बचता है वो रहता है कि स्टूडेंट वीज़ा पे आप आ सकते हैं। If you are financially strong and you can spend one or two years in Canada for your educational studies, then it's definitely for you. तो आप स्टडी करना चाहते हैं ऑलमोस्ट एक दो साल के लिए, तो फिर आप स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर ट्राई कर सकते हैं। अगर आपका S I N P score sixty और सिक्सटी फाइव के आसपास हो रहा है, सिक्सटी फाइव के आसपास हो रहा है, तो आप फ्रेंच सीख कर आप चार या पाँच पॉइंट और बूस्ट कर सकते हैं, तो वो भी एक ऑप्शन आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर आपका एस I N P के जो पॉइंट्स है वो बढ़ जाते हैं तो नो डाउट आपके सी आर एस स्कोर में भी काफ़ी ज़्यादा बूस्ट मिलेगा। और अगर फॉर्चुनेटली आपको एस I N P से नॉमिनेशन मिलता है तब तो फिर आपको सिक्स हंड्रेड पॉइंट्स है वो एस I N P के नॉमिनेशन से मिल जाएंगे, और बाकी जो आपका थ्री फिफ्टी और फोर हंड्रेड के आसपास सी आर एस स्कोर होगा तो वो मिलाकर अराउंड नाइन हंड्रेड और वन थाउजेंड के आसपास हो जाएंगे। तो नेक्स्ट ड्रॉ में आपका नंबर निकलने वाला है। लेकिन उससे पहले आपको ये देखना होगा कि आपके पॉइंट्स कितने हो रहे हैं, आपके नहीं हो रहे हैं तो आप फ्रेंच सीखने के बाद उसके लिए प्रैक्टिस करके एग्जाम देनी है। ये तो बात हो गई अभी ट्वेंटी ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री में आपके लिए क्या ऑप्शंस है उसके लिए। लेकिन काफ़ी सारे जो एजेंट्स होते हैं वो ऐसा बोलते हैं कि आप वर्क परमिट पर चले जाओ, वर्क परमिट पर जाने के लिए आपको एक्स वाई जेड अमाउंट दो तीन लाख रुपए पहले पे करने होंगे, उसके बाद आप कनाडा जाओगे तो वहाँ पर आपको आपकी जो सैलरी होगी उसमें से सैलरी पेमेंट करना है। तो काफ़ी सारे लोग वो एजेंट के झांसे में आ जाते हैं और इनिशियली दो तीन लाख, पचास हज़ार, एक लाख रुपए ऐसी जो अमाउंट होती है वो भर देते हैं, और बाकी जो डॉक्यूमेंट्स वर्क परमिट के होते हैं उनमें वो लोग काफ़ी सारे लूप होल्स रहने देते हैं, उसकी वजह से आपका जो वर्क परमिट का वीज़ा है वो कभी आता नहीं है और फिर आपके जो पैसे हैं वो वेस्ट हो जाते हैं। तो ऐसे काफ़ी सारे लोग मुझे मिलते हैं और काफ़ी सारे लोगों के मुझे इंस्टा पर डी एम भी आते हैं। तो ऐसे जो एजेंट्स आपको बोलते हैं कि आप वर्क परमिट पे जाइए तो ये एक बहुत बड़ा स्कैम है, आप उनसे बचकर रहिए। और मेरा सबसे अच्छा जो रिकमेंडेशन रहता है वो ये है कि सारा जो नॉलेज है ये आप खुद ही गैदर कीजिए और उसके बाद आप अपनी फाइल खुद लगाइए। तो दोस्तों ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो लोग कनाडा आना चाहते हैं वो एस्पिरेंट्स के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनके तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस करें। Thanks for watching the video.